नेक्स्ट हम choalsma choalsma जो है ये एक स्किन कंडीशन है, जैसे कि ये हमें प्रेजेंटेशन में भी नज़र आ रहा है पिक्चर में कि इसमें हाइपर पिगमेंटेशन हो जाती है और सिमेट्रिकल पिगमेंटेशन होती है ये, और फीमेल्स में ज़्यादा कॉमन है। अगर हम इसका बैकग्राउंड देखें तो ये एक्वायर्ड और पिगमेंट्री डिजीज़ है स्किन की, हाइपर पिगमेंटेशन हो जाती है, डार्कनिंग हो जाती है, वही मेलानिन ज़्यादा होने की वजह से due to increase melanin deposition. Typically अगर सिमेट्रिकल, जैसे कि हम देख सकते हैं दोनों चीक्स पे है, अगर फोरहेड पे भी है तो वो भी सिमेट्रिकल है। More common in females and darker skin individuals. Contributing factors किस वजह से ये choalsma हो रहा होता है? पॉजिटिव फैमिली हिस्ट्री अगर किसी की है, अनप्रोटेक्टेड सन एक्सपोजर है, hormonal changes involving the estrogen progesterone during pregnancy, oral contraceptive pills अगर कोई फीमेल यूज़ करती है तो उनमें हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी में भी ये हो सकता है, थायराइड मेडिकेशंस में और डार्कर स्किन कम्प्लेक्शन में। प्रेगनेंसी में भी ये ज़्यादा कॉमन है। Refer to to as mask of the pregnancy, high prevalence among the pregnant individuals. लेकिन ये है कि ये फिजियोलॉजिकल होता है प्रेगनेंसी में और इस ड्यूरेशन के बाद ये ख़त्म हो जाता है। <clears throat> Choalsma को मोस्ट कॉमनली हम melasma भी कह रहे होते हैं। Melasma वही टेन है, डार्क स्किन है, जैसे कि हमने देखा है। डिस्कलरेशन melasma होता क्यों है? वही मेलानिन डेपोजिशन होने की वजह से। और मेलानिन क्यों डिपॉजिट हो जाता है? Sun exposure, genetic sun exposure की वजह से, जेनेटिक कोई प्रीडिस्पोजिशन है, हार्मोनल चेंजेस या फिर स्किन इरिटेशन की वजह से। <clears throat> Next जो हमारी कंडीशन आ जाती है स्किन में वो है cafe au lait spots. Cafe au lait spots जो है वो birth marks होते हैं, ये इस तरह से कहीं पे भी हो सकते हैं पूरी बॉडी पे। <clears throat> ये एक कंडीशन है albinism. Albinism में जो मेलानिन है वो एब्सेंट हो जाता है, तो इस तरह ये फेयर स्किन होती है। ये हमारे पास <laughs> vitiligo है। vitiligo में क्या होती है कि मेलानिन जो है वो नॉर्मल से कम हो जाता है। albinism में तो बिल्कुल मेलानिन होता ही नहीं है, इसमें डेफिशिएंसी हो जाती है, तो इस तरह से पैची फॉर्मेशन हमें मिलेगी।